नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा Tajikistan के द्वारा Afghanistan के रेबल लीडर Ahmed Shah Massoud को दिए गए अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान के बारे में। यह अवार्ड अब क्यों दिया जा रहा है? Ahmed Shah Massoud की मृत्यु को 20 साल से भी ज्यादा समय हो चुका है, तो अब इसका क्या Relevance है और इसका Tajikistan के Afghanistan के रिलेशंस के साथ क्या लेना देना है, इन्हीं सब पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे। तो अभी के लिए आप ये याद रखिए कि Ahmad Shah Massoud, who was also called as the Lion of Panjshir, और साथ ही साथ पूर्व अफगान राष्ट्रपति बुरहानुद्दीन रब्बानी, इन दो नेताओं को ये अवार्ड दिया गया है। मैं नेता कह रहा हूं क्योंकि ये रेबल लीडर्स होने के साथ साथ में जब एक सरकार बनी थी Afghanistan में नाइनटीन नाइंटीज़ में, उसमें ये मिनिस्टर्स भी थे। They were ministers, prime minister, leaders of the country. तो 2021 में जाकर Ahmed Shah Massoud की डेथ के ऑलमोस्ट 20 साल बाद ये अवार्ड इन्हें दिया गया है। मसूद जो है ये सबसे ज़्यादा फेमस है 1990 के दशक में और 80 के दशक में panjshir valley में लड़ाई लड़ने के लिए, और 9/11 के 2 दिन पहले इनकी हत्या कर दी गई थी। अब आगे बढ़े उससे पहले आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो कर सकते हैं, जिससे कि आप मेरे Special Classes की अपडेट्स प्राप्त कर जाएंगे और इस lecture का पीडीएफ आपको pathfinder के ऑफिशियल टेलीग्राम पर मिल जाएगा। देखिए, Afghanistan का उत्तरी पड़ोसी है Tajikistan, तो ये Tajikistan है और ये Afghanistan है। अब Afghanistan से जो बॉर्डरिंग एरियाज है वहां पर ताजिक रहते हैं, बहुत सारे एथनिक ताजिक्स हैं, ये पॉइंट याद रखिएगा, आगे भी वापस मैं इसको मेंशन करूंगा। तो इसी ताजिक माइनॉरिटी में जन्म हुआ था Ahmed Shah Massoud का। इनके पिताजी तत्कालीन Afghanistan आर्मी में सीनियर पोजीशन पर थे, he was an officer, colonel बन गए थे किंग जाहिर शाह के आर्मी में। तो कहने को ये बहुत बड़ी पोजीशन थी, लेकिन उस समय Afghanistan में शांति थी, कोई लड़ाई वगैरह नहीं थी, तो ऐसा कोई खास पावर नहीं था और ना ही कोई आर्मी लड़ाई लड़ रही थी Afghanistan की। तो इनका बचपन काफ़ी नॉर्मल सा बीता था, काबुल में ये रहे, देश के कई अलग अलग हिस्सों में इन्होंने अपनी पढ़ाई करी और एक मिलिट्री किड जिस तरह से पूरे देश में रहता है उस तरह से इन्होंने पूरे देश को देखा था। लेकिन इनका घर कहाँ था? ओरिजिनली ये थे panjshir valley से। panjshir valley जो है यहाँ पर जंगलक नाम की एक जगह है, ये काबुल से कुछ घंटे की दूरी पर उत्तर दिशा में स्थित है। तो ये है यहाँ काबुल और ये है panjshir valley की लोकेशन। तो यहाँ पर आप मैप में देख सकते हो जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं Afghanistan में उनमें से एक है panjshir और यहाँ पर है काबुल। तो काबुल से ऐसे मैप पर नज़दीक दिख रहा है, लेकिन ट्रैवल करने में थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि बीच में काफ़ी सारे पहाड़ हैं। और आपको मुझे कमेंट्स में बताना है कि कौन से पहाड़ हैं यहाँ पर, कौन सी माउंटेन रेंज है जो इस एरिया में सिचुएटेड है। ओके, अब Ahmed Shah Massoud एक एथनिक ताजिक थे। ताजिक एरियाज आप यहाँ पर देख सकते हो, जो नॉर्दर्न Tajikistan वाला जो बॉर्डर है उस एरिया में जो ये येलो कलर की टेरिटरीज आपको नजर आ रही है, ये सभी एथनिक ताजिक्स का एरिया है। Afghanistan में आबादी के अनुसार सबसे ज्यादा बड़ा ग्रुप है पश्तून या पख्तून का, तो ये ब्राउन एरियाज जो हैं ये एथनिक पख्तून्स हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो सेंट्रल Afghanistan में हजारा, उसके बाद किर्गिस और अन्य कई छोटे बड़े एथनिक ग्रुप्स यहाँ मौजूद है। और इनफैक्ट यही एक रीज़न है कि Afghanistan में कभी भी एक स्टेबल गवर्नमेंट या बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं बन पाई है। तो it has been a blessing as well as a curse कि यहाँ पर बहुत सारे एथनिक ग्रुप्स मौजूद हैं। तो आपको ये याद रखना है कि Ahmed Shah Massoud was a Tajik, और Tajikistan ऑफकोर्स नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि वहाँ पर कौन रहते हैं, ताजिक लोग।
तो देखिए, अब नाइनटीन सिक्सटीज़ की बात है, काबुल में जब Ahmed Shah Massoud एक नौजवान के रूप में यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे थे तो वहाँ पर बहुत सारे ग्रुप्स बनने लग गए थे। कोल्ड वॉर की छाया यहाँ पर काबुल पर आ गई थी, Afghanistan की पॉलिटिक्स पर भी आ गई थी, कई सारे सीक्रेट कम्युनिस्ट क्लब्स बनने लग गए थे। तो दो तरह के क्लब्स थे, एक इस्लामिस्ट क्लब्स और एक कम्युनिस्ट क्लब उस समय में। और ये लग रहा था तय कि जो मोनार्की है, ये पुरानी मोनार्की है जो राजा बादशाह होता है, उसको तो अब हटा दिया जाएगा, ये पूरी तरह से दिख रहा था। तो कई तरह के ग्रुप्स बन रहे थे, उनमें Ahmad Shah Massoud was a member of the Muslim Youth Organisation, so he was an Islamist member of the Islamist groups. 1973 में क्या होता है कि किंग जाहिर शाह के कजिन मोहम्मद दाऊद ने कम्युनिस्ट पार्टी के सपोर्ट के साथ, सोवियत यूनियन के सपोर्ट के साथ सत्ता अपने हाथ में ले ली थी और उसके बाद एक ये कू हो गया था। तो उस सत्ता हथियाने के बाद मोहम्मद दाऊद ने इस्लामिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस पर क्रैकडाउन शुरू किया और इसी समय Ahmed Shah Massoud की जो ये संगठन था, साथ में जिसमें हिकमतयार और रब्बानी जैसे जो आगे चलकर बड़े नेता बनेंगे Afghanistan के, ये भी शामिल थे। इन सभी पर क्रैकडाउन हुआ और इनको देश छोड़कर जाना पड़ा और ये सब चले गए पाकिस्तान। पाकिस्तान ने देखा कि Afghanistan से ये भागकर आए हैं सोवियत यूनियन से, तो ये बहुत ही बढ़िया हमारे पास अपॉर्चुनिटी है। यूएसए भी उस समय पाकिस्तान को फेवर करता था because of the cold war politics. तो इन एग्जाइल्ड इस्लामिस्ट को जो अपने देश छोड़कर आए हैं, इनको पाकिस्तान ने इस्तेमाल करना शुरू किया, इनको हथियार मुहैया कराए और इनको कहा कि जाकर तुम वहां पर फिर से लड़ो। तो उस समय जुल्फ़िकार अली भुट्टो प्राइम मिनिस्टर थे पाकिस्तान के और इन्होंने ये क्या किया, इन लोगों को ट्रेन करना शुरू किया। जो जो काम इन्होंने बाद में कश्मीर में भी किया था, ये पहले Afghanistan में भी कर रहे थे। तो नाइनटीन सेवेंटीज़ में मसूद को भेजा गया panjshir, यानी कि उनके गृह ज़िले में, और सभी जो दूसरे लीडर्स थे उनको अपने अपने होम टाउन से या होम टेरिटरी में भेजकर कहा गया कि अब जाकर आप सोवियत से या कम्युनिस्ट पार्टी से वहाँ पर लड़ो। अब यहाँ पर इनमें एक ब्रेकडाउन आना शुरू हो जाता है। ब्रेकडाउन कैसा कि ये अलग अलग हो जाते हैं। तो जैसे हिकमतयार जो है वो अपना अलग ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं, हिज़्ब इस्लामी, और इसमें मेनली एथनिक पश्तून थे। ये डिवीजन क्यों होने लगा? क्योंकि ये जो नेता थे ये खुद या तो एथनिक पश्तून पश्तून या फिर एथनिक ताजिक इस तरह से थे, तो इनमें आपस में कई डिविजन्स हो जाते हैं। लेकिन ये हिज़्ब इस्लामी जो है ये आईएसआई और पाकिस्तान के साथ आने वाले कई दशकों तक अच्छा रिलेशन रखेगा। मसूद और रब्बानी जो है ये एक साथ रहते हैं जमात इस्लामी पार्टी में, और इसमें ज़्यादातर एथनिक ताजिक्स थे। अब 1975 में जब पहली बार मसूद को panjshir भेजा गया था तो ये वहां पर विफल हो गए थे। फिर से पाकिस्तान आए 78 में, फिर से ये अपने देश जाते हैं, लेकिन इस बार ये पाकिस्तान के सपोर्ट के साथ नहीं गए थे। इन्होंने देख लिया कि किस तरह से यहाँ बिखराव हो रहा है और पाकिस्तान का अपना अलग एजेंडा है, तो ये दूसरे अफगान लीडर्स के भरोसे पर नहीं बल्कि अपने दम पर panjshir जाते हैं। इस बार इनके साथ केवल 30 सपोर्टर्स थे, 17 राइफल, 130 डॉलर कैश और केवल एक चिट्ठी जो ये लोगों को कह रही थी कि एक जिहाद छेड़ दो इस सोवियत यूनियन की गवर्नमेंट के खिलाफ या सोवियत बैक्ड सरकार जो Afghanistan में चल रही है उसके खिलाफ। तो बस इतने से इसे शुरुआत करी थी, लेकिन फिर एटीज़ के अंदर ही वॉज वेरी सक्सेसफुल। इन्होंने गुरिल्ला वॉरफेयर के माध्यम से सोवियत आर्मी के खिलाफ जंग छेड़ दी और काफ़ी सक्सेसफुल रहे थे। इनफैक्ट panjshir valley जो है इस पर सोवियट्स कभी कब्जा कर नहीं पाए। He was very successful. यहाँ से सोवियट्स को इन्होंने हटा दिया, भगा दिया था और 1982 में इनको टाइटल दे दिया गया Lion of Panjshir, शेर panjshir नाम से इनको जाने जाने लगा। 1988 में सोवियत यूनियन ये ऐलान कर देता है कि वो Afghanistan छोड़कर जा रहा है, लेकिन इसी बीच जो पीछे मुजाहिदीन फाइटर्स हैं इनमें आपस में तकरार शुरू हो जाती है। तो एक तरफ आप देखोगे कि Ahmed Shah Massoud और ताजिक्स थे, दूसरी तरफ हेकमतियार और उनके हार्ड लाइन इस्लामिस्ट थे, और इसी ग्रुप से यहाँ पर धीरे धीरे taliban निकल कर आता है। तो मसूद शुरुआत से ही taliban के खिलाफ थे। उनका मानना था कि ये hard line interpretation of Islam जो है ये गलत है और शरिया कानून वगैरह लागू करने का ये समय नहीं है। तो इसीलिए Ahmed Shah Massoud शुरुआत से taliban के खिलाफ रहे थे और ये सारे डेवलपमेंट्स अर्ली नाइन्टीज़ में हो रहे हैं, 1990 के दशक में हो रहे हैं। तो अब जैसे ही सोवियत यूनियन यहाँ से बाहर जाती है तो एक कमज़ोर सी सरकार है और उस सरकार में ज़्यादा उस सरकार के पास ज़्यादा पावर नहीं है। नजीबुल्ला की वो गवर्नमेंट थी और उस गवर्नमेंट के खिलाफ ये सारे मुजाहिदीन लड़ रहे थे। और पाकिस्तान ने क्या डिसाइड किया, बेसिकली आईएसआई ने इन सारे लड़ाई लड़ने वाले फैक्शंस के बीच में एक समझौता करवाया जिसको पेशावर अकॉर्ड कहा जाता है। तो इसमें Ahmed Shah Massoud मसूद भी शामिल थे और इन्होंने एक सरकार बनाना तय किया जिसमें इस्लामिक स्टेट ऑफ Afghanistan इसका नाम होगा और इसमें मिनिस्टर ऑफ डिफेंस रहेंगे Ahmad Shah Massoud. So he was made the minister of defence और ओवरऑल मिलिट्री कमांडर पूरे देश के। लेकिन इन मिलिशियाज के बीच में आपस में लड़ाई चलती रही और ये आपस में भी लड़ रहे थे और दूसरी तरफ दक्षिण से taliban का भी जो पावर है वो बढ़ता जा रहा था। तो ये काबुल में अपने अपने लड़ाइयाँ लड़ रहे थे और इसी बीच यहाँ पर taliban आकर हमला कर देता है काबुल पर और 95 में taliban के खिलाफ लड़ते लड़ते ये लोग हार जाते हैं एंड अल्टीमेटली काबुल इनके हाथ से निकल जाता है। तो ये फिर से कहाँ चले जाते हैं, panjshir valley में। तो काबुल इनके हाथ से निकल गया, लगभग आधे देश पर taliban का कब्जा हो गया 96 तक। लेकिन जो उत्तरी हिस्से हैं, उत्तरी 10-20% जो एरिया है Afghanistan का, वहां पर अभी भी Ahmed Shah Massoud और हेकमतियार जैसे ये जो लीडर्स थे इनका कंट्रोल था। तो Ahmed Shah Massoud जो हैं ये पहले तो एक बार Tajikistan चले गए, क्योंकि ऑफकोर्स Tajikistan ताजिक्स का देश है, एथनिसिटी वहाँ पर सेम है, तो इन्होंने Tajikistan से जाकर सपोर्ट मांगा और इन्होंने एक अलायंस बनाई जिसका ऑफिशियल नाम था United Islamic Front for the Salvation of Afghanistan, यानी कि Afghanistan को बचाने के लिए एक संगठन बनाया गया है और इसको आमतौर पर नॉर्दर्न अलायंस कहा जाता था। तो इसमें हेकमतियार और Ahmed Shah Massoud जैसे इंपॉर्टेंट लीडर्स थे और 96 से 2000 के बीच में कभी इनके पास 10%, कभी 20%, कभी 5% टेरिटरी रहती थी। 2001 में Ahmed Shah Massoud यूरोप जाते हैं और वहां पर देशों को जाकर कहते हैं कि आप प्रेशराइज करो पाकिस्तान को कि वो taliban का सपोर्ट करना बंद कर दे और इसी तरह से हम Afghanistan को फिर से कंट्रोल कर पाएंगे और taliban को हरा पाएंगे। तो ये सब चल ही रहा था। इसी बीच 9 सितंबर 2001 को taliban या अलकायदा दोनों में से किसी एक ने, प्रोबेबली काम अलकायदा ने किया था लेकिन ऑर्डर taliban का था, इन्होंने Ahmed Shah Massoud की हत्या कर दी, असैसिनेशन कर दिया गया। दो रिपोर्टर्स को भेजा गया इंटरव्यू लेने के बहाने, इनका इंटरव्यू शुरू होता है और उनमें से एक रिपोर्टर जो है वो बम पहने हुए था तो उसने अपने आप को डेटोनेट कर दिया और 9/11 अटैक्स के जस्ट दो दिन पहले Ahmed Shah Massoud की हत्या हो जाती है और इससे नॉर्दर्न अलायंस काफ़ी कमज़ोर पड़ जाता है।
कहीं ना कहीं अलकायदा taliban ये एंटिसिपेट कर रहे थे, उन्हें लग रहा था कि इन हमलों के बाद अमेरिका क्या करेगा, Ahmed Shah Massoud को हथियार मुहैया कराएगा और गृह युद्ध को बढ़ा देगा। तो इन्होंने नाइन इलेवन से, नाइन इलेवन से दो दिन पहले ही Ahmed Shah Massoud की हत्या कर दी। उसके बाद 11 सितंबर के हमले होते हैं World Trade Center, Pentagon etcetera पे, और उसके आगे की कहानी आप सब जानते ही हैं, मैं यहाँ पर रिपीट नहीं करूँगा। अब आते हैं इस करंट अवार्ड पर। तो ये अवार्ड अभी Tajikistan ने इन दोनों नेताओं को क्यों दिया है? देखो, panjshir valley और ये सभी नॉर्दर्न एरियाज Tajikistan के काफ़ी निकट हैं। अभी भी आपको पता होगा कि अमरुल्ला सालेह, जिन्होंने अपने आप को एक इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया है कि मैं राष्ट्रपति हूं Afghanistan का, taliban के खिलाफ ही लड़ रहे हैं, किसके साथ मिलकर? Ahmed Shah Massoud के बेटे के साथ, अहमद मसूद के साथ मिलकर। तो ये ताजिक ही हैं सारे, they are all Tajik people. दूसरी ओर रब्बानी जो हैं, ये क्या थे, ये भी पॉलिटिकल हेड थे इस नॉर्दर्न अलायंस के, और इनको भी Tajikistan काफ़ी सपोर्ट करता था। तो अभी अमरुल्ला सालेह जो हैं, इनको सपोर्ट कर रहा है Tajikistan. इन्होंने कहा है कि मैं Ahmed Shah Massoud का साथी हूँ, उस समय से उनके साथ हूँ, तो अब मैं उनके बेटे को भी सपोर्ट करूंगा and I will fight for Afghanistan. और Tajikistan की सबसे बड़ी समस्या ये है कि कई सारे लोग अब शरणार्थी के रूप में Tajikistan आ रहे हैं, और Tajikistan ये नहीं चाहेगा कि Afghanistan का जो केओस है, जो पूरा taliban के द्वारा लाया गया एक केओस है, वो हमारे देश में स्पिल ओवर हो, कहीं पर रेडिकल रिलीजियस आइडियोलॉजीज Tajikistan में ना आ जाएं। तो ये अवार्ड दिया है, इसका नाम क्या है बस एक बार देख लो, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है नाम क्या है अवार्ड का, ऑर्डर ऑफ इस्माइली सोमनी। ठीक है, ये Tajikistan का हाईएस्ट अवार्ड है। ये किसके पीछे नाम दिया गया है इसका? एक समनिद डायनेस्टी हुआ करती थी मिडीवल टाइम पीरियड में यहाँ पर, और इस समनिद डायनेस्टी में एक रूलर थे Ismail ibn Ahmad, he was a very powerful ruler of that time. तो इनके नाम के पीछे ये इस्माइली सोमोनी अवार्ड दिया जाता है। तो ताजिक प्रेस, प्रेसिडेंट इमोमली रहमान ने ये ऑर्डर किया कि ये इस्माइली समोनी फर्स्ट क्लास दिया जाएगा इन दोनों नेताओं को। दोनों की डेथ हो चुकी है, बोथ have died 20 साल पहले और 10 साल पहले। और अब इन्हें यह अवार्ड क्यों दिया गया है? क्योंकि देखो इन्होंने Tajikistan में तो कुछ ऐसा खास किया नहीं था, लेकिन Tajikistan की गवर्नमेंट का ऑफिशियल स्टेटमेंट यह है कि इन्होंने इंटर ताजिक पीस नेगोशिएशंस करवाए थे। एक्चुअली सोवियत यूनियन से अलग होने के बाद Tajikistan में भी एक छोटा सा गृह युद्ध चला था और उस समय शांति बहाल करने में इन नेताओं का थोड़ा सा रोल था। तो 93-96 के बीच में जो इंटर ताजिक नेगोशिएशंस हुए थे उनमें सहायता देने के लिए Ahmed Shah Massoud और बुरहानुद्दीन रब्बानी को ये अवार्ड दिया गया है। और Tajikistan को बने हुए भी अब 30 साल हो चुके हैं, देश की जो फाउंडेशन हुई थी 30 इयर्स पहले हुई थी। लेकिन अब माना यह जा रहा है कि ये एक पॉलिटिकल निर्णय है, क्योंकि जब से अमेरिका Afghanistan को छोड़कर गया है तब से केवल एकमात्र रेजिस्टेंस जो taliban फेस कर रहा है वो है Ahmad Massoud, who is the son of Ahmad Shah Massoud और अमरुल्ला सालेह के द्वारा। तो ये Ahmed Shah Massoud के बेटे हैं Ahmad Massoud, he is 32 years old, और अब ये लड़ाई लड़ रहे हैं panjshir valley में, लेकिन ये देखना होगा कि क्या ये जीत पाएंगे या नहीं। तो अब Tajikistan इन्हें सपोर्ट कर रहा है और वो चाहता है कि इनका फैक्शन थोड़ा पावरफुल रहे, तो एक तरह से सम्मान देने के लिए इनके पिताजी को अब ये पॉस्थ्यूमसली अवार्ड दिया गया है। और panjshir और Tajikistan के बीच में बदख्शान प्रोविंस है, और अब इनकी कोशिश यही है अहमद मसूद और इनके फाइटर्स की कि जल्द से जल्द बदख्शान पर अपना कब्जा कर लिया जाए, क्योंकि ताजिक और उज़्बेक्स जो हैं ये यहाँ पर मेजॉरिटी में है बजाय पश्तून के, क्योंकि पश्तून मेजरली दक्षिण वाले एरिया में ज़्यादा हैं। तो इसी के साथ ये lecture समाप्त करते हैं। इसका पीडीएफ आपको यहाँ मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe to the channel. Videos अच्छे लगे तो इन्हें लाइक ज़रूर कीजिए। और अगर आप एक प्रॉपर शेड्यूल के साथ UPSC exam की तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy सब्सक्रिप्शन को अवेल कर सकते हैं। भारत के बेस्ट एजुकेटर्स यहाँ लाइव पढ़ाते हैं। Special Classes होती हैं विच आर कंप्लीटली फ्री। बहुत बार मुझसे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि स्पेशल क्लास का पैसा लगेगा, कोई सब्सक्रिप्शन लेना है? जी नहीं, इट इज़ कंप्लीटली फ्री। अगर कहीं कोई कोड मांगा जाता है आपसे, so always you can use the code Mahipal to unlock the free content. अगर आप कोर्स सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो प्लस और आइकॉनिक दो तरह के सब्सक्रिप्शन है। आइकॉनिक में आपको एक मेंटोर की गाइडेंस भी मिलेगी, ये इसका बेनिफिट है। जो भी कोर्स लें उसमें टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा if you are using the referral code Mahipal. और अभी हमने 22 और 23 के बैचेस के लिए पूरा डिटेल प्लान बना दिया है, वेबसाइट पर अपलोड भी कर दिया है। तो देखिए किस तरह से क्लासेस होंगी, किस तरह से रिवीजन होगा, ये पूरा डिटेल्ड शेड्यूल अगले एक साल का आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो टू ईयर और वन ईयर बैचेस जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हैं एग्जाम की, उस अनुसार आप बैचेस को ज्वाइन कर लीजिए। ऑप्शनल की तैयारी भी यहाँ पर कर सकते हैं। और अभी थ्री इन वन ऑफर है जिसमें आपको नोट्स फ्री मिलेंगे अगर आप वन ईयर सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो। और एक स्पेशल ऑफर के तहत हमने सिक्सटी डेज का प्लान आप लोगों के लिए अवेलेबल कराया है। तो जो प्रीलिम्स देना चाहता है दस अक्टूबर को, उसके लिए ये फायदा है कि वो दो महीने का सब्सक्रिप्शन लेकर रिवीजन कर सकता है अपने कमजोर सब्जेक्ट्स का। फर्स्ट सितंबर से स्टार्ट हो चुका है mission A I R prelims three sixty degree current affairs batch. इसमें प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू के एमसीक्यू कवर कराए जाएंगे। छह तारीख से इसमें मेरी भी क्लास स्टार्ट होने वाली है on the government schemes, so इसको जरूर देखिएगा। और ये फ्री टेस्ट सीरीज का फायदा उठाइए, कॉम्बैट में हिस्सा लीजिए। रविवार को आपको बहुत सारी scholarships जीतने को मिल सकती हैं। Thank you very much for watching this. Have a great day.